हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Smart 8 Plus phone में आप लोग auto power off problem को कैसे solve कर सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Smart 8 Plus phone है और इस फ़ोन में जो है आपको auto power off problem देखने को मिल रहा है या ऑटो रीस्टार्ट प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, आपका जो ये फ़ोन है गाइस अगर ऑटोमेटिकली बंद हो जा रहा है, स्विच ऑफ हो जा रहा है या ऑटोमेटिकली जो रीस्टार्ट होने लग जा रहा है, सेम एक ही टाइम पे आपका जो है डेली का ये हो रहा है आपके फ़ोन में, तो कैसे आप लोग इस auto power on and off को जो है प्रॉब्लम को solve कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Auto power off problem को solve करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस सिस्टम का, तो इस सिस्टम के ऑप्शन पे जो है आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा schedule power on and off and restart का, तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही देख सकते हैं यहाँ पर दो ऑप्शन ऑन रहेगा अगर आपके फ़ोन में auto power on and off problem देखने को मिलेगा। तो यह है पावर ऑन और यह है पावर ऑफ। अगर किसी ने टाइमर लगा के रखा है तो इस टाइम में जो है आपका फ़ोन ऑफ हो जाएगा और इस टाइम पे आपका फ़ोन ऑन भी हो जाएगा। तो अगर आपको इस प्रॉब्लम को solve करना है तो यहाँ पर से आपको इन दोनों ही ऑप्शन को बंद करना होगा। बंद करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये बंद हो जाएगा। सेम इसी तरीके से इसको भी बंद कर देंगे और अगर आपके फ़ोन में रीस्टार्ट वाला प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है तो इसको आपको बंद करना होगा। इसको बंद करते ही आपका जो ऑटो रीस्टार्ट प्रॉब्लम था ना इस वो भी 100% solve हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Infinix Smart 8 Plus phone में आप लोग auto power off problem और ऑटो रीस्टार्ट प्रॉब्लम को solve कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।